Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मेरा नाम है वरदान गर्ग और आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं अबाउट, स्लाइडर में लिखा हुआ है यार, NFC, that is near field communication. तो क्या होता है भाई ये near field communication? अगर आपने ये वीडियो कंप्लीट देखी तो यार बिल्कुल इस टेक्नोलॉजी के बारे में, that is, that is NFC, ठीक है, उसके बारे में आपको पूरा पता चल जाएगा कि क्या है NFC, ठीक है। तो यार ये अलग-अलग फॉर्म में देखने को मिलता है, तो कभी-कभार आपको ये सिंबल देखने को मिलेगा, मतलब इस तरीके से आपके वाईफाई सिग्नल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। बट ये वाईफाई नहीं है, वाईफाई से कंफ्यूज नहीं करना इसको, ठीक है, ये वाईफाई नहीं है, अलग टेक्नोलॉजी है, ठीक है। तो ये काफी हद तक आपको ये सिग्नल देखने को मिलेगा कभी कभार, या फिर ये सिग्नल भी देखने को मिलता है आपके फोन्स में, डिवाइसेस में आपको ये सिग्नल भी देखने, सॉरी सिंबल देखने को मिलता है, ये भी NFC रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो यार जानते हैं कि यार ये एक्चुअली NFC है क्या, या near field communication है क्या टेक्नोलॉजी, ठीक है, कैसे वर्क करती है, कहाँ का इसका एप्लीकेशन है, ठीक है, इसके चारों तरफ थोड़ी सी इंफॉर्मेशन लेते हैं। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको ये NFC के बारे में कंप्लीट आइडिया पड़ जाए, ठीक है। फटाफट शुरुआत करते हैं, देखते हैं क्या है भाई NFC, ठीक है। So what is NFC basically? So NFC जिसका फुल फॉर्म है near field communication, NFC near field communication. So near field communication NFC is a short range wireless connectivity, ठीक है। सो near field communication या NFC क्या है? वायरलेस कनेक्टिविटी तो है बट वाईफाई नहीं है, ठीक है। ये वायरलेस कनेक्टिविटी तो है बट वाईफाई नहीं है, ठीक है। और ये शॉर्ट रेंज है, लॉन्ग रेंज में नहीं है, मतलब बहुत छोटे से रेंज में काम करती है, ठीक है। कितना छोटा भी आपको समझ में आ जाएगा, बहुत छोटा होता है इसका रेंज, ठीक है। So it is a wireless connectivity technology that lets NFC enabled devices communicate with each other. तो ऐसे डिवाइसेस जिसमें NFC एग्जिस्ट करता है उन डिवाइसेस को कम्युनिकेट करने में ये हेल्प करती है, मतलब आपस में दो डिवाइसेस कम्युनिकेट कर सकते हैं, ठीक है, अगर उनमें क्या है, उनमें NFC है तो, मतलब अगर NFC enabled है दो डिवाइसेस में तो डेफिनेटली वो कम्युनिकेट कर सकते हैं, ठीक है। Now near field communication is the ultimate in connectivity, भाई अल्टीमेट है, ठीक है, best we can achieve in connectivity, ठीक है। तो NFC is the best technology right now जो हम कनेक्टिविटी के नाम पे अचीव कर सकते हैं, ठीक है। ऑल्दो अगेन इसके कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, ठीक है, कुछ लिमिटेशंस हैं, बट हाँ कनेक्टिविटी के मामले में आप किसी से भी कंपेयर कर लो, वाईफाई से कर लो, क्यूआर कनेक्टिविटी से कर लो, ब्लूटूथ से कर लो, राइट, उन सबसे बेस्ट है, ठीक है। So that is an ultimate in connectivity, ठीक है। कनेक्टिविटी क्या रहा, कनेक्टिविटी मतलब दो डिवाइसेस को कनेक्ट करने में बेस्ट है, ठीक है। हम ट्रांसफर वगैरह की बात नहीं कर रहे कि ट्रांसफर में बेस्ट है, वो सब नहीं कह रहे, कनेक्टिविटी, कनेक्ट करने में बेस्ट है, ठीक है। चलो, near field communication transmits data through electromagnetic radio fields to enable two devices to communicate with each other. अब इसका बेसिक प्रिंसिपल क्या होता है? near field communication NFC का जो बेसिक प्रिंसिपल है वो किस पे बेस्ड है? वो electromagnet, sorry, electromagnetic radio fields पे बेस्ड है, ठीक है। तो बेसिक, बेसिकली रेडियो वेव्स जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं उस पे ये काम करता है, ठीक है। To work both devices must contain NFC chips as trans transactions take place within a very short distance. तो हमने यहां पर भी कहा था कि NFC enabled होने चाहिए, तो NFC chips होनी चाहिए दोनों ही डिवाइसेस में जिसको भी आप कम्युनिकेट करवाना चाह रहे हो।
अब NFC कितना शॉर्ट रेंज पे काम करता है वो देखिए। NFC enabled devices must be either physically touching, मतलब कितना पास कि वो फिजिकली टचिंग, मतलब they should physically touch each other, मतलब आपस में बिल्कुल कांटेक्ट होना चाहिए या तो, ठीक है, और within a few centimetres around 4 centimetre के आसपास, ये 4 सेंटीमीटर का गैप हो सकता है। इतना शॉर्ट रेंज वायरलेस कनेक्टिविटी है, हमने कहा था ना शॉर्ट रेंज वायरलेस कनेक्टिविटी है, तो इतना शॉर्ट रेंज है कि 4 सेंटीमीटर के आसपास का डिस्टेंस चाहिए, या फिर फिजिकल टचिंग हो तो बहुत ही बेटर है, मतलब आपस में आपने टच ही कर दिया तो वो तो बेस्ट ही है, ठीक है। Of each other for data transfer to occur. अब कितना पास में देखो भाई, कुछ इतना पास में चाहिए, मतलब ये डिस्टेंस आपस में चलेगा, इतना डिस्टेंस होता है तब कनेक्ट होते हैं, ठीक है, या फिर आप टच कर दो डिवाइसेस को, ठीक है, या इतना डिस्टेंस या फिर इतना डिस्टेंस, तो इतना डिस्टेंस चाहिए होता है भाई कनेक्टिविटी के लिए, ठीक है, तो इतने डिस्टेंस पे काम करता है ये, समझ में आया। तो ये है भाई डिस्टेंस जो आपको मतलब मेंटेन करना है जिससे कि ये कम्युनिकेट कर सके आपस में, ठीक है। अब बेसिकली अगर हम बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले प्रिंसिपल आया था दो टाइप के डिवाइसेस का, ठीक है। So many devices can use the NFC standard and are considered either active और पैसिव। तो हर डिवाइस या कोई भी सपोज जिसमें भी NFC चिप्स हैं तो वो डेफिनेटली क्या कर सकते हैं, NFC का यूज कर सकते हैं, बट उनको अगेन दो क्लासेस में क्लासिफाई किया जाता है, that is active and passive. अब पहले ये समझना जरूरी है कि यार एक्टिव पैसिव क्या होता है, फिर आपको चीजें आगे समझ में आ जाएंगी, ठीक है। So NFC devices can be classified into two types, which is passive and active NFC devices. Passive क्या होता है, तो बहुत सिंपल सी बात भाई, जिसके पास पावर सोर्स नहीं है अपना, ठीक है, उसको पैसिव कहते हैं, जिसके पास पावर सोर्स है उसको एक्टिव कहते हैं, ठीक है। पढ़ते हैं समझ में आएगा। These include tags and other small transis-, sorry, transmitters that can send information to other NFC devices without the need for a power source of their own. तो इनको अपनी पावर सोर्स की जरूरत नहीं है, मतलब बिना पावर के सिंपल नॉर्मल जो स्टिकर टाइप होते हैं ना, स्टिकर जैसे आते हैं ये, ठीक है, नॉर्मल स्टिकर जो होते हैं, आप अपना क्रेडिट कार्ड ले लो, क्रेडिट कार्ड में भी जो NFC चिप्स लगी होती हैं उसमें कोई बैटरी थोड़ी अंदर लगा के रखते हैं हम पावर प्रोवाइड करने के लिए, उनकी पावर नहीं होती आपस में, बट हाँ उसमें NFC चिप्स है और बिल्कुल वो कम्युनिकेट कर पा रहे हैं, राइट। तो वो क्या है भाई, NFC डिवाइसेस है, ठीक है। कौन से NFC डिवाइसेस है, पैसिव NFC डिवाइसेस है। तो पैसिव मतलब, पैसिव मतलब वो डिवाइसेस जिनके पास या वो चिप्स जिनके पास अपनी कोई पावर नहीं होती, ठीक है। So these include tags and other small transmitters which can send information to other NFC devices without the need for a power supply of their own. इनको अपनी कोई पावर सप्लाई नहीं चाहिए, right? These devices don't really, uh, process any information sent from other, uh, sources and cannot connect to other passive components. तो बेसिकली ये कोई भी इंफॉर्मेशन प्रोसेस नहीं करते, ठीक है, इनका प्रोसेसिंग का काम नहीं है, सिर्फ शेयर करने का काम है, सिर्फ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने का काम है। इवन आप एक पैसिव डिवाइस को दूसरे पैसिव डिवाइस से कनेक्ट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते अभी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है।
इसके बाद these often take the form of interactive signs on walls और एडवर्टाइजमेंट्स। तो यूजुअली आपको जो दिखेंगे कार्ड्स के फॉर्म में दिखेंगे, क्रेडिट कार्ड के फॉर्म में, या फिर वॉल्स में अलग-अलग कंपनीज एडवर्टाइज करने के लिए वहां पे आपका ये स्टिकर्स अट्रैक्टिव वॉल एडवर्टाइजमेंट्स लगा देते हैं, या फिर सपोज किसी का अगर पर्सनल कार्ड है तो उसमें आपका NFC दिख जाएगा। तो मतलब ये अट्रैक्टिव फॉर्म्स लेते हैं, पर इनका कुछ का खुद का कोई पावर सोर्स नहीं होता। On the other hand active devices क्या है, एक्टिव NFC डिवाइसेस क्या है, वो डिवाइसेस जिनके अपना कोई सोर्स होता है पावर का, ठीक है। So these devices are able to do both the things, that is send and receive data. They can communicate with each other as well as with passive devices, ठीक है। तो ये ऐसे डिवाइसेस है जिनके पास क्या है, जिसके जो, जो है सेंड भी कर सकते हैं डेटा को और रिसीव भी कर सकते हैं, ठीक है। They can communicate with each other as well as with passive devices, मतलब आपस में दो एक्टिव डिवाइसेस भी आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं और इवन एक्टिव पैसिव से भी कम्युनिकेट कर सकता है, ठीक है। रीजन क्या, बिकॉज इनका खुद का क्या होता है भाई, खुद का एक पावर सोर्स होता है, मतलब इनको बैटरी से पावर मिल रही होती है, ठीक है। Now smartphones are the best example of active NFC devices. Smartphones जो आप यूज करते हो वो बेस्ट है, जिसमें एनएफसीज होते हैं ना स्मार्टफोन्स में, वो बेस्ट एग्जांपल्स है। बट और भी है, जैसे card readers in public transport and touch payment terminals are also good examples of the technology. तो जिसमें भी भाई आपको मशीन सी दिखे ना, मशीन दिखे और NFC इनेबल्ड है, तो वो सब क्या है भाई, पैसिव डिवाइसेस है, बिकॉज उनके पास खुद का एक पावर सोर्स है। तो ऐसे डिवाइसेस जिनके पास खुद का पावर सोर्स है उनको कहते हैं एक्टिव डिवाइसेस, जिनके पास खुद का पावर सोर्स नहीं है उनको कहते हैं passive devices. But NFC chips दोनों में, राइट। जैसे कि एग्जांपल्स अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये आपके एक्टिव डिवाइसेस है, जैसे कि आपका ये पेमेंट टर्मिनल वाला पार्ट हो गया जिसमें आप, अम, कार्ड को टच करके पेमेंट कर सकते हो, तो ये क्या है, एक्टिव डिवाइस है, क्योंकि इसके अंदर बैटरी लगती है, ठीक है। जैसे कि आपका स्मार्टफोन हो गया, स्मार्टफोन जो NFC इनेबल्ड है, अब इस स्मार्टफोन में भी बैटरी तो लगी हुई है ना, यू नो दैट, राइट। तो ये भी क्या है, NFC इनेबल्ड है, ये भी एक्टिव डिवाइस है। ये दोनों किसके एग्जांपल है, एक्टिव डिवाइस के एग्जांपल। इसी तरीके से सपोज क्रेडिट कार्ड ले लेता हूं मैं, तो क्रेडिट कार्ड में कोई बैटरी थोड़ी लगी हुई है अंदर, राइट। ये आपको लगता है कि कोई बैटरी लगी हुई है, राइट, तो बैटरी नहीं लगी हुई भाई, है ना। और ये क्या है, ये आपका पैसिव डिवाइस कहलाता है, इसलिए क्योंकि इसका कोई पावर सोर्स नहीं है। ऐसे ही आपके ऐसे टैग्स आते हैं, ठीक है, NFC टैग्स आते हैं, ये टैग्स भी क्या है आपके पैसिव डिवाइसेस है। तो ये दोनों क्या है, पैसिव डिवाइसेस के एग्जांपल है। समझ में आया? चलो अब इसके बाद चलते हैं next, which is how NFC works. तो NFC एक्चुअली में का, काम कैसे करता है, ठीक है। तो लेट्स सी दैट कि NFC काम कैसे करता है, ठीक है। So like other wireless signal Bluetooth and WiFi, NFC works on the principle of sending information over radio waves. Sir जिस तरीके से बाकी सब काम करता है वैसे ही करता है, मतलब प्रिंसिपल सेम नहीं है, बट हाँ वेव सेम है। सो जैसे कि बाकी वायरलेस सिग्नल्स जैसे कि ब्लूटूथ, वाईफाई, ये सब भी जैसे कि आपके रेडियो वेव्स पे काम करते हैं, उसी तरीके से NFC भी रेडियो वेव्स पे काम करता है। So NFC works on the principle of sending information over radio waves, मतलब इसमें जो मेन इंपॉर्टेंट क्या है वो है रेडियो वेव्स, मतलब दोनों का काम किसमें हो रहा है, रेडियो वेव्स पे हो रहा है।
ठीक है, the technology used in NFC is based on older technology which is RFID। तो एक्चुअली NFC जो है ना बिल्कुल RFID की तरीके से है, जैसे RFID काम करती है वैसे ही आपकी कुछ NFC भी काम करती है। RFID मतलब रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। तो जिस टेक्नोलॉजी पे आपका RFID काम करता था उस पे ही NFC काम करता है। ऑल्दो इनमें डिफरेंस है जो मैं आपको आगे बताऊंगा कि RFID और NFC में क्या डिफरेंस है वो आपको आगे पता चल जाएगा। बट बेसिक केस ये है कि एक्चुअली में NFC जो है आपका सबसेट है RFID का, कुछ स्पेशल फीचर्स के साथ RFID से अलग हो गया एक टेक्नोलॉजी जिसको हम कह रहे हैं NFC, right. Now that use electromagnetic induction in order to transmit information. तो इसने भी, किसने भाई, आपके जो RFID है वो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का यूज करता था, इवन आपका NFC भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का ही यूज करता है, right. Now this creates one major difference between NFC and Bluetooth या Wi-Fi, that is NFC can be used to induce electric currents within passive components. ये भी मैं आपको समझाऊंगा इवन, ठीक है, फिजिक्स के कंसेप्ट्स को यूज करके मैं आपको ये चीज समझाऊंगा, ठीक है, कि NFC can be used to induce electric currents, ठीक है। इवन आप इलेक्ट्रिक करंट इंड्यूस कर सकते हो दूसरे डिवाइस में with the help of these active devices. तो NFC में एक्टिव डिवाइसेस को यूज करके आप पैसिव डिवाइस में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हो, करंट प्रोड्यूस कर सकते हो, है ना। तो इंड्यूस कर सकते हो, ईएमएफ इंड्यूस कर सकते हो, कैसे कर सकते हो वो भी आप देखेंगे, ठीक है, within passive components rather than just send data. तो सिर्फ डेटा सेंड करने के बजाय आप करंट भी इंड्यूस कर सकते हो। तो इसी पे आपका वायरलेस चार्जिंग का भी कंसेप्ट आ जाता है, NFC से आप वायरलेस चार्जिंग कर सकते हो भाई, ठीक है। आगे इसमें कवर किया हुआ है, this means that their own power supply is not required by passive devices. इसीलिए पैसिव डिवाइसेस को अपनी पावर सोर्स नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि एक्टिव डिवाइसेस पैसिव में क्या कर सकते हैं, ईएमएफ इंड्यूस कर सकते हैं। Instead, they can be powered by the electromagnetic field produced by an active NFC component when it comes into range. जो 4 सेंटीमीटर के आसपास होता है, या बिल्कुल आप टच कर दो फिजिकली तो बेस्ट है, right. Now NFC technology unfortunately does not command enough inductance, तो इतना इंडक्टेंस नहीं देता कि आपको आपके वो स्मार्टफोन्स को चार्ज कर दे, ठीक है, to charge your our smartphones, but QI charging is based on the same principle. But जो आपका वायरलेस चार्जिंग है वो आपका QI पे बेस्ड है, ठीक है, मतलब वो भी वायरलेस कनेक्टिविटी ही है, वायरलेस कनेक्टिविटी भी है और सेम जिस प्रिंसिपल पे NFC काम कर रहा है उसी प्रिंसिपल पे काम कर रहा है, बट कुछ एडवांस्ड फीचर्स है। तो अगर आपके कमेंट्स में आपने मुझसे डिमांड करी तो मैं आपको ये QI जो टेक्नोलॉजी है ये भी सिखा दूंगा, जिससे एक्चुअल में वायरलेस चार्जिंग होती है, ठीक है। आप वायरलेस चार्जिंग NFC से भी करते हो बट छोटे डिवाइसेस को करते हो, स्मार्टफोन्स को नहीं कर सकते, बट छोटे डिवाइसेस जैसे कि आपके स्मार्ट वॉच हो गई, राइट। तो छोटे छोटे डिवाइसेस जिसमें कम कम वॉट की बैटरी लगती है उसको आप यूज कर सकते हो, राइट। मतलब कम पावर आपको अगर देनी है, प्रोड्यूस मतलब आउटपुट देनी है तो आप यूज कर सकते हो NFC का, ठीक है। उसके बारे में भी आगे देखेंगे, ठीक है। तो I hope यहां तक ये चीज समझ में आई होगी कि किस तरीके से बेसिकली काम करता है। अब आपको ये बेसिकली सिखाता हूं मैं कि किस तरीके से काम करता है। तो बेसिकली हमारे पास दो डिवाइसेस हैं, ठीक है, ये हमारे पास दो डिवाइसेस हैं, एक है डिवाइस वन, एक है डिवाइस वन और एक है डिवाइस टू।
ठीक है, तो बेसिकली होगा क्या, आपका एक डिवाइस क्या करेगा, आपके सिग्नल्स जनरेट करेगा। कौन से सिग्नल जनरेट करेगा भाई? आपके रेडियो वेव्स जनरेट करेगा। और ये रेडियो वेव्स जैसे ही इसको मिलेंगे तब ये हो सकता है आपका एक्टिव हो या पैसिव डिवाइस हो, बट जब ये सिग्नल सेंड कर रहा है तो ये सिग्नल सेंड नहीं करेगा, मतलब ये वन वे कम्युनिकेशन होता है। ठीक है, तो जब ये सेंड कर रहा है, मतलब ये सिग्नल सेंड कर रहा है तो ये रिसीव कर रहा होगा, जब ये सेंड करेगा तो ये रिसीव कर रहा होगा। तो इस तरीके से दो डिवाइसेस में से जो एक एक्टिव डिवाइस है, यहां इंपॉर्टेंट ये है कि जो सिग्नल सेंड करने का काम है ये सिर्फ एक्टिव कर सकता है। ठीक है, ये सिर्फ एक्टिव कर सकता है। तो एक्टिव वाला क्या करता है, इस तरीके से सिग्नल जनरेट करता है और आपका ये वाला जो है, जो डिवाइस टू है वो रिसीव कर रहा होता है। ठीक है, अब बेसिकली अलग-अलग जगहों पे, जैसे कि आपके सपोज, बैक पे, मतलब आपका जो बैटरी है उसके जस्ट पास में स्मार्टफोन पे अटैच्ड हो सकता है, या फिर आईफोन्स में बात करूं तो कैमरा के पास, यहाँ पे NFC चिप्स होती हैं जिसकी मदद से ये आपका जो एक्टिव डिवाइस है ये आपके सिग्नल जनरेट करता है। ठीक है, अब होता क्या है, अगर आप एक्टिव को पैसिव से कंपेयर करो तो सीन ये है कि सपोज ये आपका NFC डिवाइस है जो एक्टिव डिवाइस है, अब ये एक्टिव डिवाइस क्या कर रहा होता है, ये आपके रेडियो सिग्नल जनरेट कर रहा है, तो इस तरीके से इसने रेडियो वेव्स जनरेट करी। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, अच्छा ये जो रेडियो वेव जनरेट होती हैं ये होती है आपकी 13.56 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पे। ठीक है, अब क्योंकि 13.56 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पे ये जो एक्टिव NFC डिवाइस है ये क्या कर रहा है आपका, ये जो एक्टिव डिवाइस है ये आपका रेडियो वेव जनरेट कर रहा है। तो अब इस फ्रीक्वेंसी पे इसको हमने सेट किया होता है और ये दोनों क्या हो जाते हैं, कपल हो जाते हैं। कपल होने की वजह से, ठीक है, यहां पे इस एक्टिव डिवाइस की वजह से यहां पैसिव डिवाइस में क्या होता है, एक ईएमएफ जनरेट हो जाता है। क्या हो जाता है, ईएमएफ जनरेट हो जाता है। अब इस ईएमएफ को ये रेक्टिफायर रेक्टिफाई कर लेता है और इस चिप में आपको रेक्टिफायर, कंट्रोलर, क्लॉक और लोड मिलता है। ठीक है, अब एक बार इसको ये ईएमएफ मिल गया तो मतलब ये जो चिप है आपके पैसिव डिवाइस के अंदर, इसको पावर मिल गई। तो आपने समझा कि क्यों आपको यहां पे पावर नहीं चाहिए होती है। क्यों नहीं चाहिए होती है? बिकॉज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के कंसेप्ट से आप क्या कर रहे हो, यहां पे ईएमएफ जनरेट कर रहे हो। तो ये जो टाइम वेरिंग जो करंट है या जो वेव्स हैं वो यहां पे क्या कर रही है, यहां पे आपका ईएमएफ जनरेट कर दे रही है। अब इस ईएमएफ जनरेट करने की वजह से यहां पे पावर जनरेट हो जा रहा है और आपका सारा प्रिंसिपल काम कर ले रहा है। मतलब ये चिप आपकी अब वर्किंग कंडीशन में आ जा रही है। अब क्या होता है, ये जो लोड यहां पे लगा हुआ है, ये लोड मॉड्यूलेशन की मदद से, लोड मॉड्यूलेशन की मदद से, ठीक है, लोड मॉड्यूलेशन की मदद से क्या करता है, आपकी वापस से सिग्नल जनरेट करता है, जो ये क्या करता है, NFC डिवाइस रीड कर लेता है।
तो कोई भी आप एक्टिव डिवाइस ले लो, जैसे सपोज आपका क्रेडिट कार्ड है, तो जो आपकी मशीन है, जो स्वाइपिंग मशीन है, वो स्वाइपिंग मशीन क्या कर रहा है, आपका NFC डिवाइस का काम कर रहा है, मतलब एक्टिव डिवाइस का काम कर रहा है। वो सिग्नल जनरेट कर रहा है, रेडियो वेव जनरेट कर रहा है एट 13.56 मेगाहर्ट्ज। जो आपका क्रेडिट कार्ड है, जो भी आपके पास कार्ड है जो NFC इनेबल्ड है, वो क्या कर रहा है, वो यहाँ पैसिव डिवाइस के तरीके से काम कर रहा है। उसके अंदर जो चिप लगी हुई है, अभी उसके पास कोई भी पावर नहीं है। Because of this coupling, electromagnetic induction, EMF induce होने की वजह से उसमें पावर आ जाती है। अब वो परफेक्टली काम करने लग जाता है because उसमें पावर आ गई है, अब वो काम करने लगेगा। अब लोड मॉड्यूलेशन के फॉर्म में जो क्रेडिट कार्ड है उसमें आपकी डिटेल स्टोर्ड है। आपकी डिटेल्स कैसे, जैसे आपका अकाउंट का नंबर, पिन वगैरह, तो सब कुछ आपका स्टोर्ड है। और अब आप क्या कर सकते हो, मतलब एक्चुअली आप नहीं कर सकते हो, अब वो कार्ड क्या कर सकता है, वो कार्ड आपकी जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे वापस सेंड करने लग देता, लग दे, मतलब वापस सेंड कर देता है किसको, जो आपका पेमेंट टर्मिनल है, जो आपका मशीन है, स्वाइपिंग मशीन जो है। तो उस स्वाइपिंग मशीन को एक्चुअली आपका डिटेल इस NFC या वायरलेस कनेक्टिविटी के थ्रू मिल जाता है। कुछ यही प्रिंसिपल, यही ये जो ईएमएफ इंड्यूस होने का प्रिंसिपल है, यही हम यूज करते हैं इवन चार्जिंग के समय भी। तो जो वायरलेस चार्जिंग है उसमें यही चीज यूज करते हैं, इवन डेटा ट्रांसफर करते समय भी हम इसी चीज का यूज कर रहे होते हैं। समझ में आया? तो बेसिकली भाई ये कंसेप्ट है NFC का कि NFC किस चीज पे काम करता है, ठीक है। तो जैसे कि अब NFC की बात करें तो बेसिकली NFC जो है चार मोड्स पे ऑपरेट करता है। मतलब जो मेन है वो तो तीन मोड्स है, पर एक और है चार, which is wireless charging mode. Main ये तीन तो आपके मोड्स हैं ही, ठीक है, ये तीन मोड्स तो हैं ही, which is reader writer mode, peer to peer mode, card emulation mode and wireless charging mode. Wireless charging कहीं पे इंक्लूड होता है, कहीं पे नहीं होता, पर ये तीन तो आपको हर जगह मिलेंगे। अब रीडर राइटर मोड क्या है, तो बेसिकली टैग्स का यूज है रीडर राइटर मोड में। मतलब आप क्या कर सकते हो, आप सिर्फ NFC से पेमेंट या फिर डेटा ट्रांसफर नहीं कर सकते, या फिर सिर्फ आप क्या कहते हैं वायरलेस चार्जिंग नहीं कर सकते, और भी बहुत सारे काम कर सकते हो। जैसे कि आप अपनी पर्टिकुलर डेटा या फिर suppose information, contact number, website link या फिर इंस्टाग्राम अकाउंट, फेसबुक अकाउंट, सब कुछ आप शेयर कर सकते हो, वाईफाई का पासवर्ड शेयर कर सकते हो with the help of NFC, ठीक है। उसमें आपको एक्टिव डिवाइसेस नहीं चाहिए, आपको टैग्स चाहिए। तो NFC टैग आपने कहीं पर भी लगा दिया, आपके पास एक NFC enabled device है, आपने उसको टच किया, आपका वहां का इंफॉर्मेशन आपके डिवाइस पर आ गया, ठीक है। So this mode is a one way data transmission mode. The active device, possibly our smartphone, links up with another device in order to read information from it. NFC advertising tags use this mode. तो NFC एडवर्टाइजमेंट टैग्स इसका यूज करते हैं। पीयर टू पीयर मोड क्या होता है, तो पीयर टू पीयर मोड में डेटा ट्रांसफर होता है अगर आपने दो मोबाइल्स को लिंक कर दिया, ठीक है। So exchange of various piece of information is allowed between two devices. तो दो स्मार्टफोन्स जैसे कि है ना, NFC से आपने कनेक्ट कर दिया और उसमें से डेटा ट्रांसफर कर रहे हो। In this mode both devices switch between active when sending data and passive when receiving. तो एक्टिव पैसिव चेंज होते रहते हैं, स्विच होते रहते हैं। जैसे कि एक डिवाइस सेंड कर रहा है तो ये एक्टिव का काम कर रहा है, ये पैसिव का काम कर रहा है, फिर ये सेंड कर रहा है तो ये एक्टिव का काम कर रहा है, ये पैसिव का काम कर रहा है, लाइक that.
Right? Card emulation mode. So in this mode our operation, sorry, of in this mode of operation the NFC device can function as a smart or contactless credit card and make payments or tap into public transport systems. ठीक है, तो कहीं पर भी आप क्या कर सकते हो, जस्ट टैप करके पेमेंट करने का काम कर सकते हो, तो वो है आपका कार्ड एमुलेशन मोड। इसके बाद आता है भाई वायरलेस चार्जिंग मोड। अब वायरलेस चार्जिंग मोड भी बहुत इंपॉर्टेंट है। So the new NFC standards has a for sorry has a far lower charging capacity than the QI charging. तो जो QI charging है उससे आप प्रॉपर चार्जिंग कर सकते हो, ठीक है, बट NFC से आप कम चार्जिंग कर पाते हो क्योंकि इंडक्टेंस कम ऑफर करता है, तो इसीलिए ये पावर भी कम ऑफर करता है। तो जो आपका NFC है ये वन वॉट ऑफर करता है, offering up to charging capacity of one watt compare to the base QI charging capacity of five watt. तो QI आपको फाइव वॉट की पावर दे रहा है, ये वन वॉट की दे पा रहा है, तो डेफिनेटली NFC यूज नहीं कर पाओगे आप स्मार्टफोन्स को चार्ज करने में। But But this solution makes it easier and most convenient to charge low power IoT devices such as smartwatches, fitness trackers, wireless earbuds या फिर digital pens and other consumer devices. तो बाकी ये सब जो डिवाइसेस जो स्मॉल बैटरी यूज करते हैं, स्मॉल पावर चाहिए, इनको चार्ज करने के लिए आप डेफिनेटली NFC का यूज कर सकते हो। और अगर आप इनको यूज करोगे तो आपकी बैटरी भी सेफ रहती है, ठीक है। तो I hope ये चीज आपको समझ में आई होगी कि क्या-क्या मोड्स पे आपका NFC बेसिकली काम करता है। अब NFC के भाई बहुत सारे प्रिंसिपल हैं, ठीक है, तो एप्लीकेशन बहुत सारे हैं, जैसे कि आप स्मार्ट कार्ड्स अभी देख सकते हो, है ना, ई वॉलेट्स पेमेंट कर सकते हो, स्मार्ट टिकटिंग कर सकते हो। तो बेसिकली क्या है, देखो स्मार्ट कार्ड्स आप जैसे आपने क्रेडिट कार्ड वगैरह बना लिया तो स्मार्ट कार्ड्स बना सकते हो। इवन सपोज मेरा कोई पर्सनल आइडेंटिफिकेशन कार्ड है जिसमें मेरी सारी डिटेल्स लिखी हुई है, नाम, कॉन्टैक्ट नंबर, तो उसको मैं स्मार्ट कार्ड बना सकता हूँ, किसी को भी शेयर कर सकता हूँ, वो टैप करेगा उसके पास सारी डिटेल्स चली जाएंगी। तो स्मार्ट कार्ड बना सकते हो, ई वॉलेट से पेमेंट्स कर सकते हो, तो स्मार्टफोन से पेमेंट करने के लिए NFC इनेबल्ड डिवाइसेस से आप पेमेंट बड़ी आसानी से कर सकते हो। स्मार्ट टिकटिंग, सपोज टिकट लेना है आपको, टिकट चेक कराना है, ठीक है, अब मूवी हॉल्स में टिकट चेक कराना है तो सिंपल सी आपके पास NFC इनेबल्ड डिवाइस है, आपने टैप किया वो चेक हो गया टिकट, इस तरीके से आप टिकट चेक करा सकते हो, ठीक है। मेडिसिन एंड हेल्थ केयर, तो बेसिकली किसी भी पेशेंट का सपोज डिटेल जानना है हमें, तो बेसिकली किसी भी पेशेंट के पास हम सपोज एक NFC टैग लगा सकते हैं उनके ऊपर जिसमें उनकी पूरी मेडिकल हिस्ट्री है, तो कोई भी डॉक्टर आगे से उसको टैप करेगा उनके पास पूरी मेडिकल हिस्ट्री आ जाएगी, ना कि हम पेपर लेके घूम रहे हैं सारे, राइट। तो ये सब आप कर सकते हो, है ना। कीलेस एक्सेस कर सकते हो, तो आपको की की जरूरत ही नहीं है, NFC की वजह से एक्सेस कर सकते हो, है ना, बिना की के एक्सेस। मैन्युफैक्चरिंग और लॉजिस्टिक शिपिंग में, सॉरी लॉजिस्टिक्स एंड शिपिंग में, तो जब आप चीजों को मैनेज कर रहे होते हो या मैन्युफैक्चर कर रहे होते हो, अब चीजों का ट्रैक रखना है, ठीक है। अब यू इस तरीके से मतलब आप क्यूआर की मदद से या फिर बार कोड्स की मदद से उनको ट्रैक करना बहुत मुश्किल हो जाता है। NFC मदद से ये जो ट्रैकिंग है बहुत आसान हो जाती है, ठीक है। स्मार्ट इन्वेंट्री मैनेजमेंट भी यही हो गया, तो इन्वेंट्री मैनेजमेंट मतलब सामान का मैनेजमेंट, को, कोई भी स्टोर है जिसमें बहुत सारा सामान एग्जिस्ट करता है तो वो सामान का एग्जिस्ट उस स्टोर को मैनेज करना, तो NFC की मदद से वो मैनेजमेंट बहुत आसान हो जाता है, ठीक है। थेफ्ट कंट्रोल, तो चोरी बचाने के लिए आप NFC का बिल्कुल यूज कर सकते हो। NFC इंफॉर्मेशन टैग्स, अब कोई भी इंफॉर्मेशन जैसे कि वाईफाई पासवर्ड वगैरह हो गया वो शेयर करना है तो वाईफाई पासवर्ड शेयर करने के लिए आप इंफॉर्मेशन टैग्स लगा सकते हो। अलग अलग जगह पे एडवर्टाइजमेंट जैसे कि होते हैं, तो अलग अलग कंपनी जो एडवर्टाइजमेंट कर रही है वो अपने जो भी होर्डिंग्स वगैरह लगा रही है, वहां पे NFC enabled devices sorry chips लगा देंगी, उससे अगर आपके डिवाइस में NFC है, टैप करो, उनकी पूरी डिटेल आपके पास आ जाएगी, राइट। फिर स्मार्ट होम्स, अब ये आगे फ्यूचरिस्टिक है कि आप स्मार्ट होम में, है ना, आईओटी एंड 5G में और इंटीग्रेटेड स्मार्टफोन एप्लीकेशंस में भी हम NFC का यूज कर सकते हैं, जो आगे आने वाले समय में आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा। तो भाई NFC का बहुत ज्यादा रोल है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है NFC। एक बस कंडीशन क्या है कि इसकी अवेयरनेस फैलानी जरूरी है, राइट, अवेयरनेस फैलानी जरूरी है। बाकी अगर मैं NFC को बाकी टेक्नोलॉजी से कंपेयर करूं तो फटाफट करते हैं जरा, जैसे कि ब्लूटूथ वर्सेस NFC कहूं, ठीक है। So why is both NFC and Bluetooth technologies are similar in that they both involve wireless transfer methods, beyond that they have very different capabilities. तो दोनों जो है वायरलेस कनेक्टिविटी पे काम करते हैं, बट उनकी कैपेबिलिटी सॉरी कैपेबिलिटीज बहुत अलग है, ठीक है। NFC is best used over short distances to securely send small amounts of data, hence is commonly used for access control and payments. तो बेसिकली NFC किस लिए यूज होता है? शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल के लिए होता है, शॉर्ट डिस्टेंस डेटा ट्रांसफर के लिए होता है। तो स्मॉल अमाउंट ऑफ डेटा आप इससे ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। और इसीलिए जो आपका एक्सेस है कंट्रोल्स मतलब पेमेंट्स वगैरह के लिए आप इसका यूज करते हो, ठीक है। On the other hand Bluetooth is not as secure as NFC is, ठीक है। Opens up a large connection range, बहुत सारा कनेक्शन रेंज ओपन कर देता है, and is most often used on wireless devices such as headphones and audio speakers. तो बहुत बड़ी कनेक्टिविटी ओपन कर देता है और इसको यूज करके आप डेफिनेटली क्या कर सकते हो, कनेक्टिविटी स्टैब्लिश कर सकते हो। मतलब शॉर्ट रेंज के लिए, शॉर्ट डेटा ट्रांसफर के लिए जो यूज होता है वो होता है NFC, और वाइड रेंज ओपन करने के लिए, वाइड डेटा ट्रांसफर करने के लिए आप यूज करते हो ब्लूटूथ का। इसी तरीके से अगर मैं NFC को और RFID को कंपेयर करूं, सेम टेक्नोलॉजी है, डिफरेंस क्या है फिर, ठीक है। So RFID is the process by which items are uniquely identified using radio waves and NFC is specialized subset within the family of RFID technology. So RFID technology का एक सबसेट है NFC। NFC कोई अलग चीज नहीं है, RFID का ही सबसेट है, बट कुछ स्पेशल फीचर है। क्या देखो, so NF, NFC is designed to be, to be a secure form of data exchange and an NFC device is capable of being both an NFC reader and an NFC tag. अब केस ये है कि NFC में आप पीयर टू पीयर ट्रांसफर कर सकते हो, मतलब एक डिवाइस इस डिवाइस से इस डिवाइस में भी डेटा ट्रांसफर कर सकते हो, इस डिवाइस से इस डिवाइस में भी ट्रांसफर कर सकते हो। RFID में क्या होता है, आप एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में सेंड कर सकते हो, बट दूसरे से पहले में नहीं कर सकते। मतलब टैग का तो काम कर सकता है वो, ठीक है, बट टू वे कम्युनिकेशन नहीं हो सकता, right. Now this unique feature allows NFC devices to communicate peer to peer, ठीक है, मतलब दोनों डिवाइसेस में डेटा ट्रांसफर हो सकता है, ठीक है। ऑन द अदर हैंड अगर मैं क्यूआर कोड्स को NFC से कंपेयर करूं तो क्या भाई क्या डिफरेंस है, क्योंकि क्यूआर तो हम यूज करते हैं ना पेमेंट में, तो क्यूआर और NFC में क्या डिफरेंस है देखिए। So QR codes and NFC are two types of proximity technology which can interact with mobile phones. Definitely, the main difference between QR and NFC is how the device is triggered. QR codes have to be activated by a user scanning an image, the code with the camera app. तो बेसिकली QR में दिक्कत क्या है, आपको उसको स्कैन मतलब फोन खोल के पूरा ऐप खोलना पड़ेगा, स्कैन करना पड़ेगा, वो क्यूआर स्कैन होगा, फिर पेमेंट करोगे फिर होगा, है ना। अब इसमें काफी सारा आपका कनेक्टिविटी में प्रॉब्लम आती है। NFC क्या है, NFC में कोई ऐप नहीं चाहिए, कोई नेट नहीं चाहिए, आप सीधे बस टैप करो, कनेक्ट हो गया, खत्म।
राइट। तो यही है भाई फीचर NFC का। NFC works just like tapping on the item, just like contactless Apple Pay without the you sorry without the user doing anything on the phone itself. तो फोन पे आपको कुछ नहीं करना है, कुछ स्कैन वगैरह नहीं करना है, कुछ नहीं खोलना है, सीधे क्या करना है, बस आपको टैप करना है, ठीक है। जैसे कि Apple Pay, Samsung Pay, Google Pay अब आपको ऑफर कर रही है ये चीजें, ठीक है। सिर्फ आप टैप करो, पेमेंट हो जाएगी आपकी, राइट। आपको स्कैन वगैरह कुछ नहीं करना है, क्योंकि कई बार क्या होता है यार, ये क्यूआर्स खराब हो जाते हैं, अब ये स्कैन ही नहीं होते हैं, या कभी कभार आपने ये एक्सपीरियंस किया होगा, आपका कैमरा रखा हुआ है, आप स्कैन करने के लिए खड़े हुए हो, वो स्कैन ही नहीं हो रहा है, राइट। तो इन चीजों से बचने के लिए आप NFC डेफिनेटली यूज कर सकते हो, ठीक है, NFC यूज कर सकते हो, राइट। अब यार आपके में ये टेंशन आ जाएगी, यार ऐसा है सर कि कभी भी कनेक्ट हो जाएगा, मुझे कुछ भी करने की जरूरत है फिर तो यार गड़बड़ी है, कभी भी कभी भी मेरे वॉलेट से पैसे कट जाएंगे, है ना, मेरे क्रेडिट कार्ड सपोज मेरे जेब में रखा हुआ है, वो स्कैन हो गया, वो पैसे कट गए, ठीक है। तो एक तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि भाई आपका एक तो वो शॉर्ट रेंज में होना चाहिए, मतलब कॉन्टैक्ट होना चाहिए, बिना कॉन्टैक्ट के नहीं हो सकता। इसके बाद यार कुछ वॉलेट्स भी आते हैं जो R F I D protected wallets होते हैं, ठीक है। So these wallets seem like normal ones but have built in RFID protection. तो RFID protection होता है इनके पास। कैसे? A Faraday cage which is nothing but an enclosure that blocks electromagnetic signals is formed around the wallet. ठीक है, तो फेराडे केज हम बना देते हैं इन वॉलेट्स के चारों तरफ, ठीक है, वॉलेट्स के चारों तरफ हम फेराडे केज बना देते हैं, जिससे कि ये सिग्नल्स को ब्लॉक करता है, जो रेडियो वेव्स आती है ना, उस सिग्नल को ब्लॉक करने का काम करता है। मतलब बेसिक अगर मैं आपको प्रिंसिपल बताऊं तो अगर ये RFID, आपने ये चीज सुनी भी होगी, RFID protected wallets, ठीक, काफी सारे वॉलेट्स में एडवर्टाइज किया जाता है कि RFID protected है, ठीक है, RFID safe है यहाँ पे। इसका क्या मतलब है? What is the meaning of that? So the simple meaning is कि वहां पे फेराडे केज का यूज हो रहा है और वो क्या कर रहा है, आपके रेडियो वेव्स को ब्लॉक कर रहा है। मतलब अगर उसके अंदर कार्ड रखा हुआ है तो आप इवन उसको टच भी कर दो आपके उस डिवाइस से तो वो लिंक नहीं होंगे, ठीक है, कनेक्ट नहीं होंगे। रीजन क्या? Because block करने के लिए बीच में केज रखा हुआ है, ठीक है। For this the usual leather wallets use a piece of metal on both sides of the card. तो इस चीज के लिए बहुत सिंपल सा काम होता है, क्या होता है कि लेदर वॉलेट होता है बट उसके चारों तरफ क्या होता है, मेटल पीस का यूज करते हैं, ठीक है। Some cards are totally made of metals that is itself act as a Faraday cage, ठीक है। तो कुछ क्रेडिट कार्ड होल्डर जो है या फिर कुछ जो है आपके, अ, जो वॉलेट्स होते हैं वो मेटल के ही बने होते हैं, तो वो खुद ही आपका क्या कर रहे होते हैं, फेराडे केज का काम कर रहे होते हैं और आपके आरएफआईडी प्रोटेक्टेड होते हैं। मतलब आरएफआईडी प्रोटेक्टेड मतलब आरएफआईडी NFC पे बेस्ड है। बेसिकली यहाँ पे जो हम प्रिंसिपल यूज कर रहे हैं उसको हम आरएफआईडी कहते हैं। तो आरएफआईडी प्रोटेक्टेड या NFC प्रोटेक्टेड, आरएफआईडी प्रोटेक्टेड या NFC प्रोटेक्टेड सेम चीज है। इसमें क्या होने वाला है आपका, बेसिकली क्या होने वाला है आपका, यहाँ पे ब्लॉकेज होने वाला है, रेडियो वेव से कम्युनिकेट या कॉन्टैक्ट नहीं होने वाले, कनेक्ट नहीं होने वाले दो डिवाइसेस। समझ में आया? तो इन वॉलेट्स को अब आपको समझ में आ गया कि क्या है आरएफआईडी प्रोटेक्टेड वॉलेट्स, राइट।
चलो इसके बाद नेक्स्ट है लिमिटेशंस ऑफ NFC. अब हर टेक्नोलॉजी की बहुत सारे एडवांटेजेस है, बट इसकी कुछ लिमिटेशन है। क्या है देखो, so as with an evolving technology, retailers need time to ramp up their equipments to be able to process NFC transactions. So for now consumers should still carry cash और पेमेंट कार्ड्स। अब क्या है NFC की दिक्कत ये है, अवेयरनेस नहीं है, इसीलिए मैं ये सब चीजें बना रहा हूं ताकि अवेयरनेस फैलाई जा सके, ठीक है। क्योंकि अगर रिटेलर्स कम होंगे, मतलब उस चीज को यूज करने वाले लोग कम होंगे, तो डेफिनेटली आपको वो चीज यूज ही नहीं कर पाओगे ना। अब आपके फोन में NFC है, मुझे बताइएगा आ, सच सच कमेंट बॉक्स में कि आपने कितनी बार NFC का यूज किया है, राइट, या फिर किस किस बच्चों को जो है आपके NFC के यूजेस पता है, राइट। उसी के लिए मैं ये शॉर्ट्स बना रहा हूं जिससे कि आपको ये पता चल सके कि यार क्या क्या है NFC के बेसिकली यूज, आप क्या क्या यूज कर सकते हो। टेक्नोलॉजी है हमारे चारों तरफ, हम उसको यूज नहीं करते क्योंकि अवेयरनेस नहीं है, right. In fact, even after NFC technology becomes universal, users may still need to carry a backup payment method. अब इवन अगर ये यूनिवर्सल भी हो जाए तब भी थोड़ी सी दिक्कत है, आपको बैकअप पेमेंट मेथड हमेशा कैरी करना है। रीजन क्या, you can not do much of anything with a device whose battery is drained. अब किसी डिवाइस जिसकी बैटरी ड्रेन्ड है तो उस पर आप कुछ नहीं कर सकते, तो आपको बैकअप कैरी करना पड़ेगा। बट इसी को ट्रिगर करने के लिए आगे और टेक्नोलॉजीज चल रही हैं, आपका फास्ट चार्जिंग चल रही है, अलग अलग बूथ बनाए जा रहे हैं वायरलेस चार्जिंग के लिए, ठीक है। तो वो सब चीजें हम अचीव करने की आगे कोशिश कर रहे हैं फ्यूचर में, बट ये हम अचीव तभी कर पाएंगे जब अवेयरनेस होगी, जब लोगों को पता होगा टेक्नोलॉजी के बारे में। तो ये अवेयरनेस फैलाना जरूरी है। अब मैंने अपनी तरफ से एंड में काम कर दिया ये आपको अवेयरनेस देके, अब आपका काम है कि इसको आप आगे और स्प्रेड करो और इस अवेयरनेस को फैलाओ, मतलब टेक्नोलॉजी की अवेयरनेस फैलाएंगे भाई, ठीक है। Whether this would be a permanent downside of to NFC technology, however, remains to be seen. तो ये एक परमानेंट है, बट ठीक है, इस पे भी हम काम चल रहा है, इस पे भी आगे चीजें चल रही है, ठीक है। तो इस पे डेफिनेटली हम टेक्नोलॉजी से कुछ ना कुछ अचीव कर लेंगे, ठीक है। बट अब हमारा काम क्या रहा भाई, हमारा काम है इस इस इन टेक्नोलॉजीज को, जो हमारे आसपास टेक्नोलॉजीज है वो जानना और यूज करना। एक्चुअली गाइस हम इसी वजह से डिफरेंट है वेस्टर्न कंट्रीज से, क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज को टेक्नोलॉजी पता है, वो यूज कर रहे हैं इस चीज का, NFC का वो भरपूर यूज कर रहे हैं, बट हमें उसके बारे में पता ही नहीं है, पता ही नहीं है, अवेयरनेस ही नहीं है, तो यूज कैसे करेंगे। अगर हमें वेस्टर्न वेस्टर्न कंट्रीज के स्टैंडर्ड्स को मीट करना है तो डेफिनेटली ये जो टेक्नोलॉजी हमारे आसपास है इसको जानना पड़ेगा और इसको यूज करना पड़ेगा, उसके लिए अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी, ठीक है। तो Magnet Brains यार आपके साथ इन टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस के साथ है, ठीक है। डेफिनेटली मैं ये ड्यूटी लेता हूं कि आपको ये जो टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस है या जो अवेयरनेस है मैं फैलाऊंगा। बस उसके लिए चाहिए क्या मुझे आपकी तरफ से कि आप हमारे साथ इसी तरीके से बने रहे और हमारे ये ये वीडियोस को प्रमोट करते रहे, ताकि जैसे आप इसका बेनिफिट ले पा रहे हैं हर कोई इसका बेनिफिट ले पाए। सो, इसी तरीके से Magnet Brains बने रहिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट चीज के बारे में हम बात करेंगे आगे।